नमस्कार, फर्स्ट एप्रिल को मैंने अपना पहला पॉड़कास्ट प्लोर किया, आप लोगों का रेस्पॉंस बहुत ही अच्छा रहा, आज तक इन दो महिनों में 800 डाउंडोड हो चुके हैं, काफी लोगों ने मुझे हिद्धी पॉड़कास्ट करने को करा, आदर्निया, संद्रमोन जी, SSRL के विकास काफ्री जी, पेंटेगॉन बैटरी से कमल कंसर जी, लक्नाव से कुंकुं जी और आगरा से जासा, ये सभी लोगों ने मुझे प्रोचसाइट किया, मैंने कोशिश की है, एक पहला पॉड़कास्ट आप लोगों के लिए ले आया हू हिंदी में बोलना तो बेरे लिए थोड़ा कटिन है ही, और कोशिश करना मेरा फर्स है, रेस्पॉंड सही रहा, तो हिंदी पॉड़कास्ट का सीरीज जाड़ी रखोगा, आप लोगों के प्यार के लिए फिर से एक बार शुक्रिया, पहला पॉड़कास्ट अब शुरू क नमस्कार, आज हम डिसकस करेंगे लेड असिद बैटरी के सलफेशन के बारे में, लेड असिद बैटरी में सलफेशन क्यों होता है, क्या सलफेशन हमेशा ही बुरा है, और सलफेशन को कैसे पैचानना चाहिए, कि ये सलफेटर बैटरी है, एक्चुली सलफेशन जो है यह तीन परिस्तितिया है जब बैटरी सलफेट होती है पहला है जब हम बैटरी को चार्ड डिस्चाज करते हैं यह नॉर्मल सलफेशन है यानि कि यह स्वाभाविक है और यह होना ही है और हमेशा जब बैटरी डिस्चाज होता है तब सलफेशन होती है जो positive pleats lead sulphate हो जाते हैं, negative pleats lead sulphate हो जाते हैं और इसको हम जब ही recharge करते हैं तब ये सलफेशन चली जाती है यह नॉर्मल सलफेशन है और यह प्रब्लम करती नहीं है यह सलफेशन क्या है जब हम चार्ज करते हैं तो लेड्स सलफेट जो पॉसिटिव में है वो निकल के बहार आता है ऑक्षिदेशन होती है प्लेट की और लेड्ड डैयोक्सेड होते हैं और negative plates, जो lead sulfate है, वो reduction reaction से वो lead sulfate भाहर आती है, और negative plates sponge lead हो जाते हैं. मतलब positive plates lead dioxide और negative plates sponge lead. फिर से discharge करो, दोनों ही lead sulfate बनते हैं. फिर से recharge करो, positive plate lead dioxide बन जाता है, negative plates sponge lead हो जाता है. ऐसे जो reaction होती है, और इस परिडाम सोरूप जो reaction होती है, यह reaction नॉर्मल है, स्वाबाविक है, और यह sulfation से बैटरी को कोई हानी नहीं पहुंचती. दूसरा sulfation है, जब हम बैटरी को self discharge हो जाती है, जैसे कि lockdown में बहुत से गाडिया, लोगों ने start नहीं किया, 20 दिन, 25 दिन, 1 मेना, 1,5 मेना, और बैटरी डिस्चार्ज हो गई और बैटरी sulfate होई. ऐसे जो sulfation होती है, यह sulfation भी हम बैटरी को charge करके निकाल सकते हैं, और ऐसी sulfation भी कोई problem नहीं करती. जब ऐसे sulfation होती है, जिदर पैटरी self discharge हुआ है, और जो sulfate crystals बनते हैं इसके वज़े से, यह समान रूप से वित्रित sulfates है, और यह छोटे crystals है, और ऐसे जो sulfate crystals है, यह जरज़रा है, मतलब पोरस है, और आत्यादिक प्रवा किया है, मतलब highly conductive है. इसके वज़े से, बैटरी बिगड़ती नहीं है, और बैटरी को कोई हानी पहुंचती नहीं है. तो यह दो प्रकार के जो sulfation है, एक जो मैंने बताया, normal charge discharge reaction के, और दूसरा जो है, self discharge, बहुत दिनों से बैटरी नर्व आपरने के वज़े से, यह दोनों टाइप के sulfation जो है, इसमें बैटरी को कोई नुकसान नहीं पहुंचता. एक तीसरा टाइप का sulfation है, जो बैटरी के लिए problematic है, और यह जो sulfation है, यह क्यों होता है? यह sulfation तब होती है बैटरी में, जब हम बैटरी को निगलेक करते हैं, या misuse करते हैं, या बैटरी को बहुत ही बुरी हाल में use करते हैं. ऐसे sulfation कब होती है? जब हम बैटरी को महिनों तक discharge state में छोड़ देते हैं, और scrap की तरह डालके रख देते हैं, और फिर उसकी वॉपर करने की कोशिश करते हैं. मतलब, बैटरी kept in discharge state for long period of time. मतलब, बहुत ही दिनों तक बैटरी आप बॉपरा नहीं है. या बैटरी को हम पानी से टॉप अप न करते हुए, असिड से टॉप अप करते हैं. मतलब, बैटरी is topped up with acid instead of water. तो ऐसे टाइम में भी sulfation होती हैं, जो बैटरी के लिए हानिका रहा होती है. या बैटरी को हम repeatedly over discharge करते हैं. मतलब, बैटरी is repeatedly over discharged. हमेशा over discharge करो, फिर charge करो, over discharge करो, करते रहो, तो बैटरी sulfate होती है. या बैटरी को हम high temperature में regularly use करते हैं. मतलब, बैटरी is operated at elevated temperature, beyond recommended safe limits of operation. बैटरी को आप high temperature में नहीं वापरना चाहिए continuously, और आप continuously high temperature में वापरते हैं, तभी मी selfishन होती है. और अगर एक बड़ा बैटरी है, जिसमें एकाद दो cell बिगड़ गया, like traction battery होते हैं, 36 volt के, 48 volt के, 72 volt के, इसमें एकाद दो cell बिगड़ जाता है, और वो lagging होता है, और फिर भी हम बैटरी वापरते हैं, तो वो cell बिगड़ जाती है, और बाकि जो अन्य cell जो है, उसको भी ब होजाते हैं, और बिगड सकते हैं, Milky battery is persistently undercharged, मतलब आप वापर तो रहें बैटरी को, और पूरा चार्ज नहीं करते हैं, थोड़ा बहुत चार्ज करते हैं, और फिर से वापर तो यह जाते हैं, ऐसे undercharged battery जो होते हैं, यह भी sulphate हो जाते हैं, और लास्ट कारण जो है बैटरी को लो एलेक्ट्रलाइट से इनसफिशिंट टॉपिंग अप मतलब आप बैटरी में पानी नहीं डालते हैं सेपरेटर के लेवल के नीचे पानी चला जाता है फिर भी बैटरी वह परते हैं तो ऐसे बैटरी जो सल्फिट होते हैं और इस तरह के सल्फिशन जो है यह बैटरी के लिए हानी का रख होता है और बैटरी को नुक्सान पहुंचाती है अब आपके पास अगर कोई बैटरी रिटर्ण आ गया और आपको कैसे पैचानना है कि यह सल्फिटेड बैटरी है या कस्टमर ने सही तरह से उप्योग नहीं किया है और पहले आप कस्टमर को कैसे बोलेंगे कि यह बैटरी सल्फिटेड है तो साइन्स ऑफ सल्फिशन मतलब क्या आपको बैटरी से सुजाओ मिलता है कि यह बैटरी सल्फिटेड है एक तो बैटरी की continuously capacity low है, a decrease in cell और बैटरी capacity, दूसरा अगर आप charging में रखेंगे और बैटरी तुरंत gassing में चला जाता है, तब आप पैचान पाते हैं कि ये sulfated battery है, अगर बैटरी को revive नहीं कर पा रहे हैं, और आपने सोचा कि इसकी आंतरिक परिक्षा करें, internal examination करें, और आपने बैटरी खोल दिया, और आपने देखा कि positive plates जो है, वो light brown color है, और उसमें सफिद spots है, white spots है, और एक abnormal color है, जो normally plates के positive के color नहीं होते, ऐसे color है, तो आप पैचान पा बैटरी है, अगर बैटरी में बहुत ही low specific gravity है, acid का, तब भी आप पैचान पाते हैं, यह sulfate हुआ हुआ बैटरी है, और लास्ट कारण जिससे आप पैचान सकते हैं, वो है कि negative plates इतना bulge हो जाता है, कि आपके बैटरी के container या partition walls damage हो जाते हैं, और बैटरी bulge होती है, तो यह सब कारण से आप समझ सकते हैं, कि battery is sulfated है, और इस तरह की sulfation जो है, यह बहुत मुश्किल है इसको revive करना बैटरी को, और इसमें यह जो बैटरी, sulfated battery के sulfate crystals होते हैं, यह बहुत बड़े crystals होते हैं, crust type के होते हैं, और यह आपको तुरंद समझ में आएगा, कि जो normal sulfate crystals है, उस से यह अलग होता है, और ऐसे बैटरी को revive करना बहुत मुश्किल है, इसको कैसे revive करना है, और क्या करना है, यह मैं अगले podcast में आपको समझा दूँगा, टैंक यू